यहां पर बुलाने के बाद जो है उसके साथ घर में मार पीट होती जैसा हूँ शक्स ने बताया था जो है उसे नशीला पदार्थ खला कर उसके बाद उसे कुछ नहीं होश में आया लेकिन बड़ी ख़बर आपको बतादे कि आज बड़ी कारवाई या उसको बिलास्पर कोट में पेश कर दिया गया था जहांपर उसे आज नियाई घरासत में भेज दिया गया और जो माल वहा महिला का आजर्फ लेकिन महिला का कहना था कि उसके घर में वह घृट वर्जा के नहीं होएं लेकिन सबसे बड़ी बात है बलाप में इस तरीके से घटना होने से लोगों में काफी ज़्यादात होने शुरू हो गया पता दे कि इस महिला के उपर जो है एलिगेशन लगया कि इस महिला ने घर पर बुलिश को बुला कर जो है उसके साथ रेप का जो है मामला दालने कोशिश कि और उसके बहुत ज़्यादा मारपीट की तस्वीरें आपको कल दिखाई थी काफी ज़्यादा वाइरल होने के बाद जो है इस महिला को बिलासपुर कोर्ट में जो है इसको पेश करने के बाद नयाई घरास्त में क्या हूँ आपके साथ क्या कुछ कहना चाहेंगे अपने पक्स में कुछ कहेंगे क्या हूँ आपके साथ मैंने सारी मजबूर इसको बताई है इसने मेरे साथ अठाप आई वही मेरे इसकी साथ इसने इतनी बड़ी कैंची मेरे से में सो दिखाई इसने अर्माने समझोता किया तो देख सकता है कि महिला को जो है पुलिस द्वारा हिरासत में लिए अगर रात कुछी घंटों में ज द्वारा की महिला की दवारा बताया रहे है कि उसके साथ रेप हुआ है उसके साथ किस तरीके से न्याई की मांगे लेकिन महिला को जो है पुलिस ने गिरिफ्तार किया रात को इस महिला को गिरिफ्तार कर लिया गया था और अब जो है न्याई खिरासत में बेज दिया किस तरीके से इस महिला ने उसक्ष को घर पे बुलाया और जहां पर उसके साथ मार पीड की गई और अभी पुलिस जांच का विश्य है, क्या कुछ इस मामले में निकल कर सामने आता है, वो तो सामने आपके सामने पहुँचेगा, जल्द ही देखते ही है, अच्छे सामधियों.